कि अलो गाइज वेलकम टो आर्वेस के कटकेट में माइम इस राज विजय सिंग्ग आज की वीडियो में बात करेंगे लैनल लेंथ के पारे में अगर आप एक अच्छे स्कोर बनाना चाहते हैं तो यह बहुत इंपोर्टेट है कि आपकी तरफ जो बॉल आ रहा आप उसको कितने अच्छी तरीके के साथ खेलते हैं और यह तभी हो पाएगा जब आपको बॉल की लाइन और लेंथ जच करना अच्छे से आता होगा अगर आपको लाइन और लेंथ जच करना आ गया तो आप वर्ल्ड क्लास बॉलर को भी असानी के साथ खेल सकते हैं बॉल क किरकेट पिच, बॉलर जब अपना बॉल कराता है तो वे या तो बॉल को फुल लेंद रखेगा या फिर गुड लेंद पे या फिर शॉर्ट लेंद इन सभी लेंद पे अलग-अलग शॉट्स बैट्समेन खेलता है तो आईए जानते हैं उन शॉट्स के बारे में अगर बॉलर फुल लेंद बॉल को ऑफ सैड में पिच कराता है तो आप कवर ड्राइब खेलेंगे इसी तरीके से हम अपने बागी शॉट्स भी खेलेंगे जैसे गुड लेंद पे फॉवर्ड डिफेंस, स्वीप, शॉट ओफ लेंद पे लेट कर्ट, बैक फूट डिफेंस और बैक फूट ग्लांस ऐसे ही हम शॉट लेंद पे खेलेंगे स्क्वार कर्ट, पुल एंड हुक शैड़ प्रैक्टिस इन सभी शॉट्स को अच्छे से खेलने के लिए आपको बॉल को स्लोट में एज्यूम करना है जहां से आप एजिली कवर ड्राइव, श्टेट ड्राइव, ओन ड्राइव, फॉवर्ड डिफेंस, स्वीप, बैक फूट पंच, कट, पुल एंड हुक अ एक्टिविटीज को डिटेक्ट करना होगा, जैसे बॉलर विकेट से कितनी दूरी से बॉल करा रहा है, उसकी सीन पोजिशन क्या है, और वह किस एंगल से बॉल डाल रहा है, यह बहुत जरूरी है किसी भी बॉल की लाइन और लेंद को समझने के लिए, कि बॉलर कहां से ज ग्रिप किया है, बॉलर अगर विकेट के एंड से बॉल डाल रहा है, तो डेफरेंटली वह बॉल को ड्रिफ्ट कराना चाता है, दूसरा ग्रिप, अगर आपने बॉलर की ग्रिप को अच्छे से देख लिया है, तो फिर आपको लाइन और लेंद्स जच करने में कोई भी द अगर आप लाइन और लेंद्स को सही से जज़ करना चाहते हैं, तो यह ड्रिल आपको इसमें बहुत मदद करेगी, इस ड्रिल में बॉल को एंड तक देखना होता है, और उसे अपने हाज से ग्रिप करना होता है, इस ड्रिल में हम पॉन्स की हल्ट के साथ पिच को टू पार्ट में डिवाइड करेंगे, जिसमें पहले पार्ट में बैट्समें ड्राइव के लेगा, और सेकंड पार्ट में बैट्समें बैक फूट पे बॉल को अच्छे से डिफेंड करेगा, इस ड्रिल की मदद से आपक आपको बॉल की लेंद को समझने में आसानी हो थर्ड ड्रिल इस ड्रिल में बॉल की लाइन को समझने में आसानी होती है कि बॉल किस लाइन पर आ रही है इसमें विकिट को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है ओफ सैड और लेक सैड इस ड्रिल को बार-बार करने से आपको बॉल की लाइन को समझने में बहुत असानी होगी इन तीनों ड्रिल्स के साथ आप बॉल की लाइन और लेंद को जज़ करना काफी असानी से सीख सकते हैं अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो किर्पया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें